गुरु की साजी निवाजी प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. सबसे पहले सतगुरु माता जी का शुक्राना, शुक्राना सतगुरु तेरा शुक्रिया, मालिक तेरा शुक्रिया, जीवन में तू खुशियाँ लाया, साहिब तेरा शुक्रिया। अनमोल है तूने दिया हमको जो नजराना, ये रोम रोम है कर रहा अब तेरा शुक्राना। हर घड़ी के जुबां मेरी बोले मालिक तेरा शुक्रिया, सतगुरु तेरा शुक्रिया। हर पल हम सतगुरु का शुक्राना ही करते रहें। सच्चे पातशाह ने हमें ये ब्रह्म ज्ञान इतना अनमोल धन हमें दिया है जिसकी कोई कीमत ही नहीं है। इसलिए सच्चे पातशाह दिया है तूने जो नफीस तोहफा, कदर दे हमें और हम कदर करें, कदर कर पाएँ। ऐसे ही भाव हमें सुनने को सतगुरु माता जी के चरणों में मिले। सच्चे पातशाह जिस तरह आप जी ने जोड़ा है इसी तरह जोड़ के रखना। आप जी हर पल हमें सहारा दे रहे हो, हर पल हमारी सहायता कर रहे हो। हम कैसे आप जी का शुक्रिया करें, हमारे पास शब्द भी नहीं है। सच्चे पातशाह जिस तरह आप जी ने कृपा बनाई हुई है इसी तरह सारे संसार पर अपनी कृपा बनाए रखना। दासी आप जी की अपार कृपा से, असीम कृपा से जो विचार रखने जा रही है, इन विचारों द्वारा भी आप जी ने हमें यही समझाया है, जिसदा जग विच कोई ना होवे उसदा मददगार है ये। जिसका संसार में कोई सहारा नहीं होता, हेल्प करने वाला नहीं होता, उसका ये सतगुरु निरंकार सहारा बनकर आ जाता है, उसके सारे कारज रास कर देता है। ऐसा ही इन विचारों के माध्यम से दासी को सुनने को मिला है। दासी वही आप साध संगत माँ के चरणों में रख रही है। आप जी प्रवान करें। अगर दासी से ये विचार करते हुए कहीं पर भी गलतियाँ हो जाएं, दासी को क्षमा कर देना जी। साध संगत जी कहती हैं, 2006 की बात है, सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज की हजूरी में हिमाचल का समागम संपन्न हो गया। रात के 11 बजे महात्मा दिलबाग जी का फ़ोन क्षेत्रीय संचालक हिमाचल के महात्मा तिलक राज ढोंगरा जी के पास आता है। वो महात्मा दिलबाग जी उन्हें कहने लगे, डोगरा साहब, आपके हिमाचल में महापुरुषों की एक बस महाराष्ट्र से चंबा की तरफ जा रही है और वो चंबा चंबा की तरफ जा रही है और बस का जो है इम्बैलेंस हो गया है, इम्बैलेंस हो गई है बस, और एक महात्मा नदी में गिर गया है। आप जी वहाँ पर उनकी हेल्प करिए। रात को ग्यारह बजे का समय है। महात्मा कहने लगे, महात्मा तिलक राज डोगरा जी कहने लगे कि रात के ग्यारह बजे क्या मदद करें। तो महात्मा ने महात्मा दिलबाग जी से कहा, महात्मा जी आप जी आशीर्वाद दो, आप सतगुरु बाबा जी से कहना हमें आशीर्वाद दें कि जो भी ये सेवा दास को दे रहे हो वो सेवा हम निभा पाएँ सतगुरु की कृपा से। आगे से महात्मा दिलबाग जी उस महात्मा से कहते हैं, बाबा जी यह बात कह रहे हैं, आप उनकी मदद करिए, बाबा जी का आशीर्वाद आपके साथ है। आगे से वो महात्मा क्षेत्रीय संचालक जी कहते हैं, रात का समय है, जंगली रास्ता है, ऊंची ऊंची पहाड़ियां हैं, सेवादार के जवान वहां पर गए और कहते हैं उस स्थान पर पहुँचे, वहाँ पर कोई घर भी नहीं है, कोई साधन भी नहीं है। और कहते हैं कि साढ़े बारह बजे वो वहाँ पर पहुँचे और कोई साधन नहीं है, कोई घर नहीं है। अब नीचे खाई में जाएं तो कैसे जाएं, महापुरुष नीचे नहीं जा सकते हैं। और कहते हैं कि जो उस बस में छोटे छोटे बच्चे, जो बहनें थी, उनको बस में चढ़ाकर उन महापुरुषों को बस से कहते हैं कि रजत होटल में पहुंचाया गया। रजत होटल में वो सभी आ गए और महापुरुषों ने प्रयास किया, लेकिन वह वहाँ तक, उस महात्मा तक जा नहीं पाए। इतने में फिर महात्मा दिलबाग जी का फ़ोन आ जाता है। महात्मा दिलबाग जी कहने लगे, महात्मा जी कुछ बना। आगे से क्षेत्रीय संचालक महात्मा जी ने कहा, हम प्रयास जारी रखे हुए हैं, कोई महात्मा मिल नहीं रहे, कोई महात्मा ऐसे मिल नहीं रहे जो उस महात्मा तक पहुंच जाए। आगे से महात्मा दिलबाग जी ने कहा, सतगुरु बाबा जी का आशीर्वाद आपके साथ है, आप प्रयास जारी रखें, आप प्रयास जारी रखें। वो कहने लगे कि रात के साढ़े बारह बजे हैं और इस समय कोई मिल नहीं रहा। कहते हैं जिसदा जग विच कोई ना होवे उसदा मददगार है ये। कहते हैं इतने में देखा एक बुजुर्ग सज्जन सफ़ेद दाढ़ी उस पहाड़ी रास्ते से रास्ते में आए। पांच छः नौजवान सेवा दल के खड़े थे। बस तो जा चुकी थी। सेवा दल के जवानों के पास खड़े होकर खड़े हैं, उनके पास आ गए और उनसे पूछने लगे, आप यहाँ क्यों खड़े हो? उन सेवादार महात्माओं ने कहा, हमारे एक सज्जन महात्मा खाई में गिर गया है, तो हम देख रहे हैं कि कैसे उस महात्मा को बाहर निकाला जाए। तो वह सज्जन कहने लगे, मैं कुछ मदद करूं? सब सेवादारों ने कहा, हाँ जी, आप प्रयास करें, आप मदद करें। वह बुजुर्ग सज्जन घास और टहनियों को पकड़ते हुए नीचे खाई में चले गए और उस सज्जन, उस महात्मा को, उस महात्मा को बीस मिनट, बीस मिनट तक वो ऊपर उठा कर ला रहे हैं। उन्हें बीस मिनट लगे इस काम को करने में और वो उस महात्मा को उठा कर ला रहे हैं। वो महात्मा बेहोशी की हालत में हैं। कहते हैं कि उस महात्मा का वेट भी एक क्विंटल के करीब होगा। इतने, इतना वेट भी उठाया हुआ है और बुजुर्ग भी हैं और ऊपर सही सलामत ले भी आए हैं। तो महात्मा कहते हैं कि सेवादार महात्माओं ने पर निक, अपनी पॉकेट से पर्स निकाला कि हम पर्स में से कुछ पैसे निकाल कर इन सज्जन को दे देते हैं, इनकी कुछ सेवा कर देते हैं ताकि ये कुछ खा पी लेंगे। जब वो पैसे निकाल रहे थे पर्स में से तो कहते हैं उन्होंने देखा कि वो सज्जन वहाँ से गायब हैं। उस सेवादार महात्माओं ने उस महात्मा को जीप में रखा और हॉस्पिटल ले गए। सेवादार महात्माओं ने जो महात्मा खाई में गिर गए थे उस महात्मा को जीप में रखा और हॉस्पिटल ले गए। रात के साढ़े तीन बजे, कहते हैं कि साढ़े तीन बजे वो ठीक हुए। एक बजे वो हॉस्पिटल में पहुँचे और साढ़े तीन बजे उस महात्मा को होश आया। उसके बाद उस महात्मा को कांगड़ा सत्संग भवन ले गए और कहते हैं कि सारी बातचीत महात्मा दिलबाग जी के साथ जारी थी। उनको वो बताते रहे, उनके फ़ोन भी आते रहे और वो बताते भी रहे। उन्होंने बताया कि रात के डेढ़ बजे उन्होंने बताया कि बाबा जी की कृपा से वह महात्मा मिल गए और अब बाबा जी के आशीर्वाद से ठीक है, आप जी आशीर्वाद दो, वह ठीक होकर अपने घर जाएं। कहते हैं कि अगले दिन सुबह सात बजे जब उस महात्मा की पीठ देखी, वह खरोंचों से भरी हुई थी। जिसके सिर पर सतगुरु का सहारा होता है वह कभी भी दुख नहीं पा सकता। सतगुरु का शरीर नहीं होता, यह तो नारायण होता है। सतगुरु शरीर रूप में होता जरूर है, लेकिन सतगुरु शरीर नहीं होता, यह तो नारायण होता है।
कहते हैं कि सतगुरु आप नारायण कलाधार जग में परवरियो। ये सतगुरु शरीर रूप लेकर नारायण आया है, इसलिए हम इसको बंदा ना समझे। ये हर जगह हमारी रक्षा कर रहा है। जो वो बुजुर्ग सज्जन आए से महात्मा, जो बुजुर्ग वो सज्जन आए हेल्प करने के लिए, वो सतगुरु ही तो था। सतगुरु हर जगह विराजमान है। ये नहीं आजकल सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज मंसूरी में हैं तो ये नहीं कि वो हमारे पास नहीं है, वो हर जगह है, अंग संग है। ये सतगुरु देह का नाम नहीं है, सतगुरु होता ज्ञान है। सतगुरु को एक देह समझना भूल है, अज्ञान है। फिर शहंशाह जी का वो शब्द याद आया, ये विचार सुनकर यही शब्द याद आया कि जिसनू इसदा होए सहारा, कम नहीं उसदा अड़ सकदा, आद व्याध उपाद च कोई रोग नहीं सावें खड़ सकदा, कारज उसदे रास करन लई आके विच खलो जांदा ए, पल विच अपने भगत दे आपे सारे तोने तो जांदा ए, जिसदा जग विच कोई ना होवे उसदा मददगार है ए, कहे अवतार जो अंग संग वसदा, साथी बस निरंकार है ए। यही हमारा सच्चा साथी है, यही हमारा सहारा है। कहते हैं कि सब दे वेड़े वजे शहनाई, जीवन मापे पैणा पाई, हसदे हसदे पूरे होवन सपने अखियां दे, मेरे साहिब मेरे सतगुरु सब नू खुशियां दे। हे सच्चे पातशाह, सबको खुशियां देना, सबका इतना दृढ़ विश्वास बना के रखना, सभी खुशी खुशी सेवा सिमरन सत्संग करते चले जाएं। गुरु माता सुदीक्षा जी महाराज ने भी हमें 18 जुलाई 2021 दिन संडे को हमें अपने विचारों द्वारा समझाया कि ब्रह्म ज्ञान जो है बहुत ही अनमोल धन है, इसकी हम कदर करें। अग-, कहते हैं कि अनजाने में अगर गलती हो जाए तो वह गलती होती है, लेकिन बार-बार अगर हम गलतियां करते रहें तो वह गलती नहीं होती। हम ये सोचकर गलतियां करते रहें कि ये तो बख्शनहार है, नहीं, ऐसा नहीं है। जानबूझकर की गई गलतियों की माफ़ी मिले या न मिले, इस तरह हमें सतगुरु माता जी समझा रहे हैं कि हम जानबूझकर गलतियां ना करें। बख्श दे ता बख्श दे, वरना किसी दा जोर नहीं, हर गुनाह बख्शिश दे लारे, हर दफ़ा कीता ना कर। अगर हम ये सोचें कि ये तो बख्शनहार है, हम भूलनहार हैं, ये बख्श लेगा, नहीं, हम जानबूझकर गलतियां ना करें। अनजाने में जो गलती हो जाती है उसकी माफ़ी मिल जाती है। फिर आगे सतगुरु माता जी ने हमें समझाया कि हम अपनी गलतियों पर तो पर्दा डाल लेते हैं, लेकिन दूसरे की गलतियां उछालने लग जाते हैं। हमने ऐसा नहीं करना। यहाँ भी हमें सतगुरु समझा रहे हैं कि देखे ना अवगुण किसी के, गुणों के ग्राहक हम बने। हमने अपने अवगुण देखने हैं और दूसरों के गुण देखने हैं। हमने दूसरों से कुछ ना कुछ गुण ग्रहण करते ही चले जाना है। जैसे एक बार शहंशाह जी से किसी ने कहा कि बाबा जी ए, मैंने एक शराबी आदमी को देखा तो उससे हमें क्या शिक्षा मिल सकती है? तो आगे से शहंशाह जी ने कहा कि उससे भी हम शिक्षा ग्रहण कर सकते हैं अगर हमारी नज़र सही है, अगर हम गुण लेना चाहते हैं तो उससे हमें ये गुण मिलते हैं कि जिस तरह की इसकी हालत हो रही है, इसके बीवी बच्चों का हाल हो रहा है, इसका शरीर खराब हो रहा है, इसका स्वास्थ्य खराब हो रहा है, इस तरह का काम हमने नहीं करना है। इस बात से भी हमने गुण ग्रहण करना है कि हमने ऐसा काम नहीं करना है। इस तरह हमें सतगुरु समझा रहे हैं। फिर आगे सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज ने हमें समझाया कि अगर हमें किसी ने चोट पहुंचाई है तो हमने उसको चोट नहीं पहुंचानी है, हमने अपनी चोट से ही सीख ले लेनी है, शिक्षा ले लेनी है कि जिस तरह चोट लगने पर मुझे दर्द हो रहा है, ऐसे ही अगर मैं दूसरे को चोट पहुंचाऊंगा तो उसे भी मेरी तरह ही दर्द होगा। यहाँ भी सतगुरु हमें समझा रहे हैं कि हमने जख्म देने का काम नहीं करना, हमने मरहम लगाने का काम करना है, हमने किसी से बदले की भावना नहीं रखनी। यही तो संतों महात्माओं का कर्म होता है कि संत महात्मा जो होते हैं वो बदले की भावना नहीं रखते, वो हर एक के दुख सुख को अपना दुख सुख समझते हैं। कहते हैं कि जो मक्खन होता है उसको तो सेक लगता है, वो तब पिघलता है, लेकिन जो संत महात्मा होते हैं ये सेक किसी और को लगता है और दुख इन्हें होता है, दुख इन्हें होता है। इस तरह सतगुरु ने हमें यहाँ भी समझाया है कि हमने हमेशा दूसरों के दुख दर्द में काम आना है, हमने मरहम बनना है, हमने जख्म नहीं बनना। दुख तेरा हो या मेरा, दुख की परिभाषा एक ही है। दुख तो किसी का भी हो, दुख तो दुख की परिभाषा एक ही है। आंसू तेरे हो या आंसू मेरे, आंसुओं की परिभाषा एक ही है। ये सारा संसार जो है हमारा परिवार है, हमने सबके भले की कामना ही करनी है, सबके भले की अरदास ही करनी है। अरदास से कर दे या झोली सब दे भर दे, भुख नंग ना रहे किधरे, ना होवे कोई प्यासा, तू कर, कर सकना कर दे सब दी पूरी आशा। सच्चे पातशाह सतगुरु निरंकार, आप समर्थ हो, घट घट वासी हो, आप सब कुछ पूर्ण कर सकते हो। जिस तरह आप हर पल हमारी सहायता करते हो, इसी तरह सच्चे पातशाह आप करते रहना। आप जी हमारा सहारा हो, आप जी हमारा गुजारा हो। तेरी ओट सहारा तेरा, तन मन घोल घुमावा, कहे अवतार तेरे ही दाता, दिन राती गुण गावां। परम पिता परमात्मा सब तेरी संतान, भला करो सबका प्रभु, सबका हो कल्याण।
सच्चे पातशाह सबका कल्याण हो, सबका भला हो। हे दाता, आप जी ने यही हमें सिखाया है कि हमने हर एक का भला ही करते जाना है, भला ही मांगना है, भले की अरदास करनी है। तो अगर हमारे कर्म आपके कहे अनुसार हैं फिर तो सही मायनों में हम ब्रह्म ज्ञान पर चल रहे हैं और आप जी को भी खुश कर पा रहे हैं। और अगर हम इन बातों को सिर्फ सुनने सुनाने तक ही सीमित रखे हुए हैं तो बात बनने वाली नहीं है। सतगुरु हमें समझाते हैं, धर्म जोड़ता है तोड़ता नहीं। हमने सभी को जोड़ने का काम करना है, तोड़ने का काम नहीं करना। तोड़ना बड़ा आसान होता है, जोड़ना बड़ा मुश्किल होता है। सतगुरु तभी खुश होते हैं जब हम जोड़ने वाला काम करते हैं। अगर हम सतगुरु से सुख लेना चाहते हैं तो हम हमेशा जोड़ने वाले काम ही करते चले जाएं और सतगुरु की रहमतों के भागीदार बनते चले जाएं, खुशियां ही खुशियां प्राप्त करते चले जाएं। सच्चे पातशाह सतगुरु माता जी आप सबके लिए, सबके लिए सच्चे पातशाह सुख देना और सभी के लिए दासी आप जी से यही आशीर्वाद मांगती है कि सबकी झोलियां खुशियों से भरना, जो तन मन धन से जैसे भी हैं सच्चे पातशाह, तन से अगर कोई रोगी है उसे स्वस्थ कर देना, अगर मन से कोई है जिसको सत्संग नहीं मिल रही उसे सत्संग देना, और धन से अगर किसी के पास कोई कमी है तो उसे धन से भरपूर करना ताकि वो संतों महात्माओं की सेवा कर सके। ऐसा आशीर्वाद सतगुरु माता जी आप जी के चरणों से दासी मांगती है और आप जी ऐसा आशीर्वाद सभी को देना। सभी इसी तरह सेवा सिमरन सत्संग करते हुए आप जी के चरणों से जुड़े रहें। सच्चे पातशाह आप जी के चरणों से जुड़े रहें और आप जी से ही मांगते रहें, किसी और का हमें मोहताज ना करना। कि कहते भी हैं गैर कोलों मंगी ना, गुरां कोलों संगी ना। हमने गैर से मांगना नहीं है और आपसे मांगते हुए हमने शर्माना नहीं है। सच्चे पातशाह आप जी से ही मांगना है और आप जी ने देना भी है। जो आप जी को हमारे लिए अच्छा लगता है आप जी वही देना। संगत जी दासी सबके भले की कामना करेगी आप जी के चरणों में इस निरंकार का एहसास करते हुए सभी के भले के लिए सिमरन करवाएगी। सभी ने मिलकर सिमरन में साथ देना है। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। बोलिए Satguru mata Sudiksha Savinder Hardev ji maharaj की जय। निरंकारी राजमाता गुरुवचन अवतार की जय। साध संगत जी प्यार से कहना Dhan nirankar ji.